US imposed 100% tariffs on Chinese EVs in the month of May. The European Union too has hiked tariffs on Chinese cars. So this move by Canada is part of a wider battle between the West and China. Will it
चीन के खिलाफ ये युद्ध शुरू कर दिया था, जिसके तहत चीनी कंपनियों पर जमकर कार्रवाई करी गई। चीन के बने सामानों पर 50, 60, 70% तक के टैरिफ ठोके गए, यानी कि उनके सामानों को दुगना महंगा कर दिया गया।
हुआ क्या है, जो चाइना के पांच बड़े बैंक हैं उनकी पांच बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स उनके सामने आ गई हैं। इमेजिन कीजिए भारत के अंदर State Bank of India, ICICI bank, HDFC या कोई और जो टॉप के बैंक्स हैं, सडनली वो ये बोलने शुरू कर दें कि हमारे जो पैसे हैं, जो लोन दिए हैं, वो ख़राब होने शुरू हो गए हैं।
बोल रहे थे लोग कि भाई रूमर है शी जिनपिंग गायब है, ऐसा कुछ नहीं है, शी जिनपिंग एकदम फिट है। अब तो यार वेस्टर्न मीडिया भी बोलना शुरू हो गया यार शी जिनपिंग है कहाँ।
तो अब चाइना से पूरी डेवलपमेंट माइक्रोसॉफ्ट बंद कर चुका है, लिटरली भागने के कगार पे। आईबीएम ने अपना सारा आर एंड डी बंद कर दिया। अब आई।
चीन के बारे में सारी बुरी खबरें ही आ रही हैं। कभी इनके प्रोजेक्ट फेल हो जाते हैं, कभी इनकी कंपनियां बैंकरप्ट हो जाती हैं, कभी इनके बैंक ही बैंकरप्ट हो जाते हैं, कभी यहाँ पर लाखों लोग प्रोटेस्ट करने उतर जाते हैं।
आप सोच के देखिए कि यहाँ पर जो बैंक्स हैं उनका हाल वे ऐसा लगता है कि एक तूफान आया है और जो लंबी सी बिल्डिंग है वो ऐसे हिल रही है, स्काई स्क्रैपर्स जिसको बोलते हैं। और यही सिचुएशन चाइना की भी है। दूसरा मैटर था रियल एस्टेट का। आपने बड़ी बार सुना होगा एवरग्रैंड, एवरग्रैंड, बड़े बड़े जो रियल एस्टेट कंपनीज हैं वो डूबती जा रही हैं। और चाइना की ये जो रोलर कोस्टर राइड है वो उसमें आग लगाने का काम और घी डालने का काम रियल एस्टेट ने भी किया।
ये परेशानी अभी ख़त्म नहीं होगी क्योंकि यूरोप के साथ साथ अब कनाडा भी उसके खिलाफ इस ट्रेड वॉर में कूद चुका है। और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, कनाडा ने तो सीधा 20-30% नहीं 100% का टैरिफ ठोक दिया है।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. 2017 से ही चीन के खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रेड वॉर स्टार्ट किया था। उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने चीन के बने हुए सामानों पे 50 से 70% तक का ड्यूटी लगा दिया था, जिससे चीनी सामान का प्राइस दोगुना हो गया था और उसका नुकसान चीन आज तक झेल रहा है। चीन की अर्थव्यवस्था आज तक उस ट्रेड वॉर से रिकवर नहीं हो पाई। चीन की हालत 2017 से पहले ऐसी थी कि सब बोलते थे कि चीन का मुकाबला कोई नहीं कर पाएगा। उस वक्त चीन नए नए रिकॉर्ड बना रहा था, लेकिन 2017 के बाद से ही चीन के बारे में बुरी खबरें आ रही हैं। कभी इनके प्रोजेक्ट फेल हो जाते हैं तो कभी इनकी बड़ी-बड़ी कंपनियां बैंकरप्ट हो जाती हैं। अब तो चीन के बड़े-बड़े बैंक भी कोलैप्स हो रहे हैं। चीन की अर्थव्यवस्था डिफ्लेशन में जा रही है। इस ट्रेड वॉर के चलते ही चीन की बड़ी-बड़ी कंपनियां चीन छोड़ भारत, यूरोप और अमेरिका में शिफ्ट हो रही हैं। 2017 के बाद से ही चीन की उल्टी गिनती शुरू हो गई थी, लेकिन अब 2024 में यूरोप ने उससे भी बड़ा चीन को झटका दिया है। यूरोप पार्लियामेंट ने चीन के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे 38 से 50 परसेंट तक का ड्यूटी लगा दिया है, जिससे चीन की हालत और खराब हो गई है। इतना ही नहीं, अब यूरोप के बाद कनाडा ने चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे हंड्रेड परसेंट तक का टैरिफ लगा दिया है, जिससे चीन की बड़ी बड़ी कंपनियां कोलैप्स होने लगी हैं और सारी कंपनियां चीन छोड़ भारत और दूसरे देशों में शिफ्ट हो रही हैं।
चाइना का जो बैंकिंग है वो पूरा का पूरा कोलैप्स होने वाला है। ये एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है और ये छोटी मोटी न्यूज़ नहीं है, क्योंकि वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी है और जो बड़े बड़े बैंकिंग जायंट्स हैं वो ऐसा लगता है कि तूफान का एक सामना कर रहे हैं आज की डेट में। छोटे मोटे जो बैंक्स थे, कोऑपरेटिव बैंक्स थे, वो बंद हो रहे थे, लेकिन अभी जो बड़े बैंक्स हैं इनके, उनके अंदर भी थोड़ी सी घबराहट दिखनी मुझे शुरू हो गई है। और ट्रस्ट मी, अगर चाइना के अंदर पहले बोलते थे कि अगर यूएसए थोड़ी सी छींक भी मारता है तो पूरे दुनिया को, तो यानी कि पूरे दुनिया की इकॉनमी को कोल्ड होना शुरू हो जाता है, अभी वो चाइना के साथ भी वही चीज़ शुरू हो गई। अब हुआ क्या है, जो चाइना के पांच बड़े बैंक हैं उनकी पांच बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स उनके सामने आ गई हैं। इमेजिन कीजिए भारत के अंदर State Bank of India, ICICI bank, HDFC या कोई और जो टॉप के बैंक्स हैं, सडनली वो ये बोलने शुरू कर दें कि हमारे जो पैसे हैं, जो लोन दिए हैं वो ख़राब होने शुरू हो गए हैं, वो पैसे वापस नहीं आ रहे। और एग्जैक्टली यही चीज़ चाइना के अंदर जो टॉप के फाइव स्टेट ओन्ड बैंक्स हैं उनके साथ होना शुरू हो गया। और जो बैड लोन्स हैं यहाँ पर, उनकी वैल्यू 1.3 ट्रिलियन युआन से भी ज़्यादा बढ़ गई है, यानी कि डेढ़ लाख करोड़ रुपए के तो इनके एकदम से नए बैड लोन्स हो गए हैं जो लोग पैसे लेकर वैसे वापस ही नहीं कर पा रहे बैंक्स को। अब कौन से सेक्टर है जहाँ पे पैसे बैंकों के मर रहे हैं, ये भी समझना बड़ा ज़रूरी है। सबसे पहला है हॉस्पिटैलिटी, यानी कि हॉस्पिटैलिटी का मतलब हॉस्पिटल नहीं है, हॉस्पिटैलिटी का मतलब है होटल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, वो सारे के सारे every second restaurant is closing down. अब जब भी मार्केट में जाएंगे आपको नया रेस्टोरेंट खुला होगा, पुराने वाला बंद हो गया। होटल्स हैं बंद पड़े हैं, खाली पड़े हैं, कंजम्पशन ही नहीं है, क्योंकि बिजनेस कम है तो लोग बिजनेस के ट्रेवल्स भी कर नहीं रहे, इसलिए होटल्स का भी बुरा हाल है। इनकी जो स्ट्रिक्ट एक कोविड नाइन्टीन को लेकर पॉलिसी थी उसके कारण उसकी प्राइस ये अप पे कर रहे हैं। जो इनका बहुत बड़ा बैंक है एक बैंक ऑफ कम्युनिकेशंस, उसके जो बैड लोन्स हैं 22% इंक्रीज हो गए हैं सिर्फ होटल और रेस्टोरेंट से। एक बैंक का बता रहा हूं मैं आपको, बाकियों का जो डाटा है वो इससे भी ज़्यादा ख़राब है। अभी तो ये शुरुआत है, अभी और जो लोन इन्होंने दिए हुए हैं वो भी बैड होने वाले हैं। क्यों? कंजम्पशन नहीं है, मार्केट में ऑर्डर ही नहीं है। आप सोच के देखिए, कि यहाँ पर जो बैंक्स हैं उनका हाल वे ऐसा लगता है कि एक तूफान आया है और जो लंबी सी बिल्डिंग है वो ऐसे हिल रही है, स्काई स्क्रैपर्स जिसको बोलते हैं, और यही सिचुएशन चाइना की भी है। दूसरा मैटर था रियल एस्टेट का। आपने बड़ी बार सुना होगा एवरग्रैंड, एवरग्रैंड, बड़े-बड़े जो रियल एस्टेट कंपनीज हैं वो डूबती जा रही हैं। और चाइना की ये जो रोलर कोस्टर राइड है वो उसमें आग लगाने का काम और घी डालने का काम रियल एस्टेट ने भी किया। अब जो बैंक हैं उन्होंने लोन दिए हैं, लोन भी कोई ज़्यादा नहीं है, 300-400 बिलियन डॉलर के ही हैं, और वो जो लोन्स हैं वो भी मरने शुरू हो गए हैं। जो बैंक्स हैं उनके साथ साथ बैंक भी मरने वाला है, क्योंकि 300 बिलियन डॉलर एक छोटा अमाउंट नहीं होता है। इसलिए जो स्टेक्स हैं बहुत हाई हैं प्रॉपर्टी मार्केट के अंदर, वो भी डूबती जा रही है। और यही चीज़ है जो चाइना को तंग भी कर रही है। ऊपर से सोने पे सुहागा ये हो गया कि जो कंज्यूमर स्पेंडिंग है, या कि लोग जो हैं खर्चा ही नहीं कर रहे, उससे जो बिजनेसेस हैं वो और उनकी प्रॉफिटेबिलिटी कम होती जा रही है। तो दोस्तों ये न्यूज़ थी एक जो मैं बोलूँगा मज़ेदार भी है और मज़ेदार नहीं भी है, क्योंकि ये हमें भी इफेक्ट करती है। But as far as China is concern, इनके, इनकी दाद देनी पड़ेगी आपको एक चीज़ की, कि जैसे ही इन्होंने देखा कि भाई छोटे बैंक बंद हो रहे हैं, इन्होंने छोटे बैंकों को बड़े बैंक के साथ मर्ज करना शुरू कर दिया।
तो अब चाइना से पूरी डेवलपमेंट माइक्रोसॉफ्ट बंद कर चुका है, लिटरली भागने के कगार पे। आईबीएम ने अपना सारा आर एंड डी बंद कर दिया। अब आईबीएम का अगर आप चाइना में देखेंगे दो बिजनेस है, एक तो आईबीएम ने अपना थिंकपैड का बिजनेस लेनोवो को बेचा था, जो आज आप लेनोवो देखते हैं इस बेसिकली है बिजनेस जो sold by IBM to Lenovo. अब लेनोवो इतना अच्छा नहीं चलता जितना थिंकपैड चलता था, ये आप सब जानते हैं। बट जो चाइना में जो मेन बैंकिंग सिस्टम है, जो बड़े सरकारी उद्यम है, कारखाने हैं, पावर प्लांट है, सब कुछ आईबीएम की बैकबोन पे है सर, सारा आईबीएम की बैकबोन। और चाइना पूरी कोशिश कर रहा था कि ये अमेरिकन से डिपेंडेंस हटा के मैं खुद अपने पे अपना कुछ ऐसा सिस्टम बिठा दूं। अब जब आर एंड डी ही बंद हो गया, अब जो चीज करनी थी वो बंद हो गया, तो ये जो ये जो डिसीजन हुआ है इसको माना गया है ये जियोपॉलिटिकल डिसीजन, ये कमर्शियल डिसीजन नहीं है। क्योंकि अमेरिका वांट्स टू डिकपल। पहले आप चिप्स एक्सपोर्ट चिप इंपोर्ट पे बैन लगा दिया चाइना का चिप एक्सपोर्ट पे, फिर हायर एंड चिप्स पे बैन लगा दिया, फिर चिप में जो मेकिंग में मशीनें आती है उस पे बैन लगा दिया। जब वहां बात नहीं बनी, अब माइक्रोसॉफ्ट का डेवलपमेंट निकाल दिया, अब आईबीएम का सारा आर एंड डी निकाल दिया। आईबीएम सबको कंपोजिशन वगैरह दे रहा है और आईबीएम के एम्प्लॉय भी ये समझ रही है क्यों हुआ, पर आईबीएम के एम्प्लॉय ये भी कह रहे कह रहे यार हमें समझ आ रहा है कि ये जो यहाँ हुआ it's because of China's political interference and geopolitical games which China is trying to play. We have become a casualty of that. और बात ये है कि जब वहां छटाई हुई, यहाँ बटाई हुई। समझ गए ना क्या? भारत में पोस्ट निकले, भारत में इन्हीं जॉब्स के का लगभग लगभग सारे पोस्ट निकले। It might not be in the same proportion. Suddenly our IBM in Bharat is hiring, Microsoft in Bharat is hiring. तो ये दो चीजें यहाँ हो रही है। और बाय the way आपको एक और बात बता दूं, डोनाल्ड लू शायद तमिलनाडु आया था पीछे, मुझे कोई कह रहा था, और सडनली तमिलनाडु में गूगल एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट सेंटर और एआई को लेके कुछ काफी कुछ कर रहा है।